जी दोस्तों, मैं आपको बता दूं, Sushant Singh Rajput case की जांच तेज हो गई है। फिल्म मेकर Sanjay Leela Bhansali अपना बयान दर्ज कराने के लिए Bandra Police Station पहुंच गए। पुलिस ने पूछताछ के लिए Sanjay Leela Bhansali को बुलाया है। उनसे सुशांत सिंह राजपूत को ऑफर की गई फिल्मों के बारे में पूछताछ की जाएगी, जिस पर सुशांत और Sanjay Leela Bhansali के बीच बात नहीं बन पाई थी। इस केस में भंसाली का नाम तब सामने आया जब फिल्म आलोचक सुभाष के झा ने खुलासा किया कि सुशांत राजपूत को Sanjay Leela Bhansali के तीन फिल्मों के लिए अप्रोच किया गया था। इनमें बाजीराव मस्तानी, गोलियों की रासलीला, रामलीला और पद्मावत शामिल थी। सुशांत के सुसाइड की वजह तलाशने के लिए पुलिस एक्टर के करीबियों समेत कई फिल्मी हस्तियों से अब तक पूछताछ कर चुकी है। इसी बीच अब भंसाली को भी पूछताछ के लिए बुलाया गया है। फिल्म क्रिटिक सुभाष झा ने बताया था, जब सुशांत सिंह फिल्म पानी की तैयारी कर रहे थे तब उन्हें बाजीराव मस्तानी ऑफर की गई थी, लेकिन सुशांत इस फिल्म को नहीं कर पाए। फिर भंसाली ने उन्हें गोलियों की रासलीला, रामलीला और बाद में पद्मावत में भी रोल ऑफर किया। आज के समय में Sanjay Leela Bhansali सबसे बड़े डायरेक्टर हैं और उनकी तीन फिल्म को एक्सेप्ट नहीं कर पाए सुशांत। इसके बाद इस बात में कहाँ तक दम है कि इंडस्ट्री में लोग उन्हें बायकॉट कर रहे थे। सुभाष झा का ये बयान तब सामने आया था जब कहा गया था कि फिल्म इंडस्ट्री में सुशांत को काम मिलना बंद हो गया था, जिसकी वजह से वो तनाव में रहते थे। टॉप डायरेक्टर्स सुशांत संग काम नहीं कर रहे थे। इन सभी खबरों को गलत बताते हुए सुभाष झा ने साफ किया था कि सुशांत को लेकर सामने आ रही ऐसी बातों में कोई सच्चाई नहीं है। अब ये फिल्में उन्होंने खुद छोड़ी थी या उनसे छीन ली गई थी, इसका खुलासा अब तक नहीं हो पाया है। एक के बाद एक फिल्म हस्तियों से पूछताछ की जा रही है। हमें ज़रूर लगता है कि कुछ कड़ियाँ जुड़ के ज़रूर सामने आएंगी। आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसे शेयर करना ना भूलिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए इसी तरह अपडेट रहने के लिए।